नमस्कार मितरों आमारी चैनल में मैं आप सभी का स्वागत करताू। तो आज के वीडियो में में ये दिखाऊँग। कि आप ये देखरे प्लोर है उसे एकदम साहुल में केशे करें। शो दिखाऊँगा इस वीडियो में तो पूरादेखना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो तो सबसे पहले मेने गौला लगा लिया है और उसके उपर हम मसाला छापूंगा इस तरह है इस तरीके से और सबसे पहले बतादू के यह मसाला मेने चार एक काड बनाया है और हां मसाला कड़क रखा है तो इसे हैं तुर्ड़ा से चाप लेना है इस तरीके से अब इस तरह भी लगा देंगे मसाला को इस तरह है इस तरह है इसे लगा लेंगे और फिर मसाले को इसे सहला लेना है ताकि फंटी मारते ही फंटी में आ जाए और फिर फंटी जला लेनी है इस तरीके से इस तरीके से अच्छा से जला लेनी है और अब साहूल जग करेंगे इसे साहूल जग कर लेना है यसे वेसे हो तो फिर फंटी को चला देना है तो फिर आ जाएगा साहल में फिर दार के पास में मसाला छाप लेना है इस तरह है इस तरह से छापने से सिधा अमारी दार बनती खाड़ा कम रहेगा तार की और तो इस तरह से लगा लेना है मसाला और फिर तार बांदनी है फंटी में तो क्या है ना तार अच्छी बन जाएगी तो अब इस तरह से साहुल चक करेगे इस तरह तो साहुल हो गया है और इस तरह से मसाला लगा लेना है साहुल करके इस तरह है इसे ही इसे सहला लेना है करनी से इस तरह है उसके बाद रुसा चला लेना है इस तरह है उसके बाद रुसा चला लेना है इस तरह है कि पंटी को निकल लेना है और थोड़े बहुत खाड़े होगे तो करनी से हो जाएगे और ज्यादा होगे तो उसा भी चलाना पड़ेगा इसलिए पेले आपको धार बानते समय पेले धार तरफ मसाला इसे लगा लेना है तकि आपकी धार भी इसे निगले आप देख रहे हैं यह से देखो यह से तारकी और मसाला छाब लेना है और उसके बाद फंटी में करें और उसके बाद साहुल चेक कर लेगे इस तरह से और फिर से मसाला लगा देगे इस तरह से इस तरह से लगा देना है फिर रूसा चला लेना है इसलिए आपकी धार अच्छे से निगले देख रहे हो आप यह से निगले कि खाड़ा कम रहे गे और थोड़े से रहे इस तरह से देख रहे हो देखो कैसी निगली दार अच्छे से बन जाएगी घस्तो तो यह से करना है आपको अब और टोप वाली धार को भी बांद लेंगे इसे ऐसे मसाला बिच्छा के वह आगे से ही बांदे हुई हमारी धार उसलिए अबल हमें यह मसाले को काट लेना है अच्छे से यह ने काट आए से और कोई रुसा लेकर अच्छे से यह से कर लेना है तो यह धार भी कंप्लेट हो जाएगी इस तरह से इस तरह से मसाले को लगाकर कर लेना है इससे देखो इस तरह से इस तरह से तो मित्रो मारा यह पीलवर पूरा साहूल में हो चुका है आप देख रहे हैं और हाग गुनिये में भी हो सकता है पर यह दिवार जो दिख रहे हैं गुनिये में ही नहीं है तो गुनिये में पिलवर नहीं होगा तो साहूल में हमने कर दिया है हाँ मकान गुनिय में ही है लेकिन पीछे जो सजा निकला है न वो गुनिय में नहीं है तो ये दिवाल भी नहीं है तो इसलिए हम गुनिय में ये नहीं होगा लेकिन हाँ साहूल में हो चुका है देख रहे हैं आप तो मित्र आप देख रहे हैं complete हो चुका है पिलोर साहुल में अच्छे से कर लिया है तो आप भी कभी कर रहे हैं यसे पिलोर तो यसे कर लेना है तो आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को share करो like करो और अमारी चैनल पर नए हो तो subscribe करो तो आज के वीडियो में इतना ही जय इन जय भारत